भगवान ने तुम परतमान में बरतमान में तो हनमान जी वचाएं बहुत से लोग माला लिये रहे राम-राम-राम-राम-राम-राम-राम-राम-राम-राम-राम-राम-राम-राम-राम-राम-राम-राम-राम-राम-राम-राम-राम-राम-राम-राम-राम-राम-राम-राम-राम-राम-राम-राम-राम-र पर हो के कचोड़ी पा रहे हो इसका मतलब यह नहीं कि बंद कर दें नहीं करना चाहिए ना करने से तो अच्छा है कि कर रहे हैं पर हम यह कहना चाहे रहे कि तन से फूरे भया तुम्हारी जीव है और जीव की आदत जब राम राम जपने की हो जाएगी तो तुम्हारी जमाना पुराना जमाना तांगा कर तो एक आदमी गया कि हमें रेल्वे स्टेशन तक अपने तांगा से छोड़ जल्द बाजी में सुबह चार बजे उस रुक जाए तांगा बाला उतरे हो थोड़ा डांस करें और चले घोरी फिर थोड़ी दूर चले और फिर रुक जाए सु तांगा बाला नीचे उतरे हो फिर डांस करें फिर बू चले तो जो आदमी बैटा था बोले इस चक्कर में तो हम बारा बजे पहुंचेंगे एक बात बता यह तुम डांस करकर के क्यों चल रहे बोले साहब क्या बताएं जल्द बाजी में घोरी बदल गई साधी वाली गोडी ले आए जित संगत अपनी संगत को जीतो संगत किसकी कर रहे ध्यान रखो बढ़िया संगत होगी तो बढ़िया रंगत होगी जैसा पियोगे पानी बैसी बोलोगे बानी जैसा खाओगे अन बैसी उड़ेगी मन इसलिए भाईया संगत बहुत कंट्रोल के साथ रखना मेरे पागलो आपके मित्र कौन है ये बहुत महत्रपून है याद रखना इत्र और मित्र दौनों सावधानी से रखना चाहिए बोलो सीताराम तो भागबत में अभ्यास बताया जितासनों जितस्वासों जितसंगों चोथा उपाय क्या जितें इंद्रिया इंद्रियों को जीतो अच्छा ये इंद्रिये क्या है भीतर है क्या नहीं नहीं आख नाख कान मू ये इंद्रिये हैं क्या करना चाहिए किसे द देखना चाहिए कंट्रोल पा लेना ही जिते अंद्री है अब हम लोग कानों में वो लगा लेते हैं व्लूटूफ